chattisgarh के डिप्टी सीएम अरुण साव के भांजे तुषार साहू का शव 16 घंटे बाद बरामद हुआ। तुषार साहू की रानी दरहा वाटरफॉल में डूबने से मौत हुई है। तुषार रविवार की शाम अपने दोस्तों के साथ रानी दरहा वाटरफॉल घूमने गए हुए थे। इस दौरान नहाते समय 50 फीट गहरे झरने में गिर पड़े। पुलिस और गोताखोरों की टीम ने 16 घंटे की मशक्कत के बाद शव को बाहर निकाला। सूचना मिलते ही बोड़ला पुलिस और एसडीआरएफ की टीम ने युवक की तलाश शुरू कर दी थी और सोमवार की सुबह 16 घंटे बाद 12 फीट गहराई से तुषार का शव बरामद किया गया।